यदि 9 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक लंब वृत्तीय शंकु का आयतन 48 पाई सेंटीमीटर क्यूब है तो इसके आधार का व्यास ज्ञात करिए। तो यानी कि एक शंकु हमको दिया गया है, पिछले वाले सवाल की ही तरह इसमें ऊंचाई भी दी गई है, अब की से इसमें त्रिज्या की बजाय व्यास पूछा गया है। हम ये बात जानते हैं कि व्यास त्रिज्या का दोगुना होता है, अर्थात पिछले वाले सवाल की ही तरह हम इसमें त्रिज्या निकाल लेंगे और फिर उसका दोगुना कर देंगे, इससे हमें आधार का व्यास ज्ञात हो जाएगा। तो सबसे पहले अपनी सुविधा के लिए हम यहाँ पे एक चित्र बना लेते हैं। इस चित्र में हमें h का मान दिया गया है 9 सेंटीमीटर और r का मान हमको नहीं पता है। R यहाँ से यहाँ तक की आधी दूरी होगी, इसी का दुगना कर देंगे तो पूरी दूरी व्यास बन जाएगी। इस पूरी दूरी को ही हमको निकालना है। तो चलिए पहले r निकाल लेते हैं और बाद में इसका दुगना कर देते हैं। तो चौथा सवाल में सबसे पहले हम लिख लेते हैं, क्या दिया गया है, शंकु का आयतन, शंकु का आयतन 48 पाई सेंटीमीटर क्यूब। तो इसके आधार का व्यास हमको ज्ञात करना है। तो चलिए सबसे पहले इसके लिए हम लिखते हैं शंकु के आयतन का सूत्र एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, एक बटा तीन गुणे पाई आर स्क्वायर एच, अड़तालीस पाई। सबसे पहले तो ये पाई पाई कैंसिल हो जाएगा और एक बटा तीन ऐसे ही रहेगा और आर का मान तो हमें निकालना है तो आर स्क्वायर भी ऐसे ही, और एच का मान हमें पता है 9 सेंटीमीटर, तो एच हो गया 9 बराबर अड़तालीस, तीन से तीन तिया नौ, फिर तीन से ये सामने कट जाएगा, तीन कम तीन, तीन आया तीन चक्का अठारह, आर बराबर सोलह का रूट। इस तरह से अब इसको हल करेंगे तो आ जाएगा चार सेंटीमीटर। तो आर का मान तो आ गया चार, लेकिन हमें चाहिए था व्यास। व्यास क्या होता है? व्यास त्रिज्या का दोगुना होता है, यानी कि दो गुणे आर बराबर दो गुणे चार, अर्थात आ गया आठ सेंटीमीटर। इस तरह से ये सवाल भी हमारा हल हो गया। हमने शंकु के आयतन का सूत्र रख दिया और फिर उसके बाद में उसको हल करते हुए आर का मान ले आए, आर का दोगुना कर दिया और हमारा व्यास आ गया। इस तरह से चौथा सवाल भी हल हो गया। आपको हमारे पढ़ाने का तरीका और समझाने का तरीका अच्छे से समझ में आ रहा है तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा कमेंट करके अच्छे से प्रोत्साहन देके अपनी राय देके हमारे चैनल को आगे बढ़ाने में हमारी सहायता करें। Thank you.